हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा। स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल पे Maya Chaudhary 97 में। तो आज की रेसिपी है Maikroni Pasta है, तो देखते हैं कैसे बनाना है। तो मैक्रोनी बनाने के लिए मैंने पानी को रख दिया था गैस पे, पानी गर्म हो गया है। तो अब हम मैं इसमें pasta मीन्स मैक्रोनी को ऐड कर दे रही हूँ। तो आपको जितनी मैक्रोनी बनानी हो उसके अनुसार आप मैक्रोनी ले लें। पानी तो उसके ऊपर होना चाहिए क्योंकि हम इसे खुले में बॉईल करेंगे। और तो मैंने इसमें नमक भी ऐड कर दिया है और थोड़े से मैं इसमें Oil ऐड कर दे रही हूँ ताकि हमारी मैक्रोनी जो है चिपके ना। तो मैं इसे ढक के पाँच से छः मिनट पका लूँगी मीडियम फ्लेम पे, तो ये जल्दी से पक जाते हैं। तो इधर मैं कुछ सब्जियाँ ले ली हूँ, जैसे कि मैंने गाजर ले लिया है, टमाटर, प्याज, हरा मिर्चा और हरा मटर ले लिया है। तो आप अपने मनपसंद सब्जियाँ ले सकते हैं। इधर हमारी मैक्रोनी बॉयल हो रही है, तो मैं अब इसमें मसाले तैयार कर लेती हूँ। तो मैंने कढ़ाई को गैस पे रख दिया था, अब तेल गरम हो गया, जीरा और मिर्चा मैंने ऐड कर दिया है। जब ये थोड़े भुन जाए तो इसमें प्याज भी हम मैंने जो छोटा छोटा काट रखा था तो मैं इसको भी इसमें ऐड कर दी हूँ। जब ये सुनहरा हो जाएगा तो फिर मैं इसमें गाजर ऐड करूँगी, लेकिन इसे हाई फ्लेम पर सुनहरा होने तक चलाते हुए फटाफट से भून लें। तो इस तरह से मैं हमेशा pasta बनाती हूँ, बहुत ही टेस्टी बनता है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करें, आपको भी अच्छा लगेगा। Masala pasta है। तो मैं अब इसमें गाजर ऐड कर दे रही हूँ। आप इसमें बीन्स भी ऐड कर सकते हैं और भी जो आपको सब्जियाँ पसंद है वो आप ऐड कर सकते हैं, अच्छी लगती हैं। गाजर को मैंने तीस सेकंड के लिए भून लिया है हाई फ्लेम पे। तो मैंने इसमें मटर भी ऐड कर दिया, मैं ताज़ा मटर ऐड करी हूँ, आप फ्रोज़न मटर ऐड कर सकते हैं। इसके लिए मैं इसमें फटाफट से नमक ऐड कर दे रही हूँ ताकि ये जल्दी से मटर सॉफ्ट हो जाए। और इधर हमारे pasta देखिए पक चुके हैं, तो मैं इसे दिखा देती हूँ चाकू से काट के, ये बिल्कुल पक गए हैं। अब इसको हम एक छन्नी की सहायता से छान के अलग रख लेंगे ताकि पानी सारे निकल जाएं। और ये बहुत ज़्यादा फिसलते हैं, लेकिन ऐसे ही हमें पकाना है। ये बिल्कुल पक गया है। तो इधर मटर भी सॉफ्ट हो गया था, तो मैंने इसमें फटाफट से टमाटर ऐड कर दिया है। और टमा नमक तो पहले से ही ऐड था, तो टमाटर भी फटाफट से सॉफ्ट हो जाएंगे। तो सारे मसाले को मैंने हाफ हाफ मिनट ही भुना है। तो मैं इसमें हल्दी पाउडर हल्का सा ऐड कर रही हूँ और मैं इसमें हल्का sabji masala ऐड कर रही हूँ। बहुत ही टेस्टी होता है, आप एक बार ज़रूर बनाएं। मैं तो हमेशा ऐसे बनाती हूँ, मुझे बहुत पसंद आता है।
अगर आपको sabji masala नहीं पसंद है इसमें तो आप कोई भी चटपटा मसाला इसमें ऐड करें, बहुत ही टेस्टी बनेगा, बहुत अच्छा लगेगा। तो अब इधर हमारी मैक्रोनी जो है उसे भी मैं इसमें ऐड कर दे रही हूँ और बहुत अच्छे से इसे मिक्स कर लूँगी। और इसको हाई फ्लेम पर चलाते हुए मिक्स करें, वरना ये चिपक जाएँगे फटाक से नीचे। तो pasta मसाला अच्छे से मिक्स हो गया है। अब मैं इसमें थोड़ी सी मियोनी ऐड कर ले रही हूँ। इसकी फ्लेवर इसमें बहुत अच्छी लगती है, बट अगर आपके पास हो तो ऐड कर रहे हैं, वरना कोई बात नहीं है। और थोड़े से मैं इसमें tomato Ketchup ऐड कर रही हूँ, क्योंकि बच्चों को खिलाना है तो ये तो जाएगा ही इसमें।
ये चिंग्स chaumin masala है हक्का नूडल्स का, इससे भी फ्लेवर बहुत ही अच्छे आते हैं, एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो इसका फ्लेवर और बढ़ाने के लिए मैंने इसमें ऐड कर लिया है और हल्का नमक मुझे कम लग रहा था तो मैं इसको भी इसमें ऐड कर ली हूँ। तो अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें गार्निश करने के लिए मैं धनिया पत्ता ऐड कर रही हूँ। बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो सारी चीज़ों को मैं अच्छे से मिक्स कर ली हूँ। अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को like and subscribe and share करना ना भूलें। तो इस तरह से एक बार मैक्रोनी बना के ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगी और आप अपनी मनपसंद सब्जियों के साथ बनाएं इसे। तो मिलते हैं अगले नए रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय।